The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। उत्तर प्रदेश के लिए सहायक अध्यापक पात्रता परीक्षा यूपी टेट की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है कि आपके यूपी टेट की जो परीक्षा होगी अब वो सात मार्च को नहीं होगी। ये सात मार्च को आपकी परीक्षा प्रस्तावित थी। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा सात मार्च को परीक्षा कराने का कार्यक्रम शासन को भेजा गया था, जिसको मंजूर नहीं किया गया था। अगर ये प्रस्ताव मंजूर कर लिया जाता, यानी कि पंद्रह सोलह तारीख तक ये प्रस्ताव आपका मंजूर कर लिया जाता, तो बीस इक्कीस या बाईस तारीख तक आपके फॉर्म आ जाते और सात मार्च को आपके एग्ज़ाम हो जाते। लेकिन ये प्रस्ताव को मंजूर नहीं किया गया है। ऐसी कंडीशन में अब आपकी परीक्षाएँ सात मार्च को नहीं होंगी। जैसा कि आपको ज्ञात होना चाहिए, परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा यूपी टेट की परीक्षा कराने के लिए शासन को दो बार प्रस्ताव भेजा गया है। पहला प्रस्ताव था अट्ठाईस फरवरी को एग्ज़ाम कराने के लिए, और दूसरा प्रस्ताव था जब ये मंजूर नहीं किया गया तो उसके बाद आपका दूसरा प्रस्ताव भेजा गया सात मार्च को एग्ज़ाम कराने का। लेकिन कुछ कारण हो सकते हैं, सरकार किसी काम में व्यस्त हो सकती है या फिर कोरोना काल चल रहा है, किसी भी कारण से ये दोनों प्रस्ताव मंजूर नहीं किए गए हैं। तो अब क्या होगा, अब परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा एक दूसरा प्रस्ताव शासन को भेजा जाएगा एक नेक्स्ट डेट के साथ कि इस तारीख को हमें एग्ज़ाम कराना है। लेकिन जैसे कि आपको पता होना चाहिए, सॉरी हाँ, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि आपके पंचायत चुनाव भी मार्च से ही स्टार्ट हैं। मार्च फरवरी में आपके पंचायत चुनाव होने वाले हैं। तो ऐसी कंडीशन में जहाँ तक ये संभावना निकल के आ रही है कि आपके यूपी टेट का एग्ज़ाम मार्च और अप्रैल के बाद, यानी अप्रैल लास्ट में या मई में ही होने की संभावना है, क्योंकि पंचायत चुनाव आपके मार्च और अप्रैल में है। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में ये गलत भी हो सकता है, हमारा जो अनुमान है ये अनुमान गलत भी हो सकता है। हो सकता है परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा यूपी टेट का परीक्षा कराने का जो प्रस्ताव शासन को भेजा जाए तो उसमें कोई अगली डेट हो, हो सकता है सात मार्च के बाद चौदह मार्च या उसके बाद मार्च के लास्ट में या अप्रैल के स्टार्टिंग में कोई डेट दी जाए और शासन उस पर तैयार हो जाए एग्ज़ाम कराने के लिए, तो आपका एग्ज़ाम हो सकता है। ऐसा नहीं कि पंचायत चुनाव है तो सारे जितने कर्मचारी हैं पंचायत चुनाव में व्यस्त हो जाएंगे, आपके मार्च में या अप्रैल में एग्ज़ाम नहीं हो सकता है। एग्ज़ाम कराया जा सकता है, कोई बहुत बड़ा बात नहीं है। एक संडे को एक एग्ज़ाम होता है, वो एग्ज़ाम आराम से कंडक्ट कराया जा सकता है शासन के द्वारा। लेकिन कुल मिला के यही मानना है कि सात मार्च को अब आपका परीक्षा नहीं होगी, दूसरा प्रस्ताव भेजा जाएगा, शासन उसे मंजूर करेगा तो फिर हमारी डेट आएगी। तो आपका एग्ज़ाम कुल मिला के कभी भी हो सकता है, मार्च के लास्ट में हो सकता है या अप्रैल में हो सकता है। और अगर पंचायत चुनाव बीच में आएगा, ये अड़ंगा डालने की कोशिश करेगा, तो आपका चुनाव मई में भी जा सकता है। तो ऐसी बात नहीं है कि आप जब आपका चुनाव जब आपकी परीक्षा होगी उसके पाँच या दस दिन आप पहले आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे। यूपी टेट का अगर आप पेपर देने वाले हैं, super tet का आप पेपर देने वाले हैं और जूनियर शिक्षक भर्ती आ रही है उसमें भी मैथ आती है, ये सारे पेपर अगर आप देने वाले हैं तो अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दीजिए। सारे विषय को घर पर ही बैठ के पढ़िए, कोचिंग जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अधिकांश कोचिंगों में, ऑफलाइन कोचिंग में सिर्फ बेवकूफ़ ही बनाया जाता है, तो कोचिंग जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिलेबस आप देख लीजिए और उसकी तैयारी घर पर बैठकर ही करिए। इस चैनल के माध्यम से आपको मैथ पढ़ाई जा रही है और मैथ हम लोग ऐसे पढ़ रहे हैं। मैथ में दो तरह के स्टूडेंट होते हैं यूपी टेट में। एक तो वो स्टूडेंट होते हैं जिनके आठ नंबर से लेके सत्रह या अठारह नंबर तक आते हैं, ठीक है, यानी कि बहुत ही कमज़ोर स्टूडेंट। और दूसरे वो स्टूडेंट होते हैं जिनके हमेशा बीस प्लस नंबर होते हैं, बीस, इक्कीस, बाईस या चौबीस, पच्चीस नंबर होते हैं। तो ये जो थोड़े अच्छे ठीक ठाक स्टूडेंट हैं इनके लिए भी मैथ की स्टार्ट कराई जा चुकी है, मैथ की प्लेलिस्ट बनाई जा चुकी है, वहाँ से जाके आप मैथ की वीडियो देख सकते हैं। इसमें हमारा चाल, समय और दूरी चैप्टर चल रहा है और ये थोड़े से जो कमज़ोर स्टूडेंट होते हैं यूपी टेट के लिए, इनके लिए भी जल्दी ही हम लोग मैथ स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपकी मैथ ठीक ठाक है तो वहाँ पर हमारे दो लेक्चर ख़त्म हो चुके हैं, कार और समय, और दूसरा लेक्चर है चाल, समय और दूरी। ये हमारे दो चैप्टर ख़त्म किए जा चुके हैं। आप वहाँ से जाके प्लेलिस्ट में जाके पूरे वीडियो देख सकते हैं और टारगेट बना के चलिए। अगर आपका 20 प्लस यानी इक्कीस, बाईस, तेईस नंबर आता है तो अपना टारगेट बना के चलिए कि आपको उनतीस अथवा तीस नंबर पूरे पूरे मैथ में करके आना है, क्योंकि यूपी टेट तो निकल जाएगा लेकिन super tet में पूरे में से पूरे नंबर एक एक नंबर की मारामारी होती है, इसलिए एक नंबर भी गलत नहीं होना चाहिए अगर आपकी मैथ अच्छी है। अगर आप कमज़ोर हैं, अगर आप दस या बारह नंबर लाते हैं तो कोशिश करिए, कोशिश करिए कि आपके नंबर बीस प्लस हो जाएं। तो ऐसा नहीं है कि तीन चार महीने में आप मैथ के एक्सपर्ट बन जाएंगे। अभी आपकी मैथ बहुत कमज़ोर है और तीन चार महीने में पढ़ के आप तीस नंबर लाएंगे, इतना मैथ आसान भी नहीं होती है। लेकिन इतना है कि अगर आपके बारह या तेरह नंबर आ रहे हैं तो यहाँ पर बीस प्लस यानी कि अपने तेईस चौबीस नंबर तक तो आप पहुँच ही सकते हैं। तो इन कमज़ोर स्टूडेंट के लिए हम लोग जल्दी ही मैथ स्टार्ट करते हैं और बाकी का अगर आपको मैथ पढ़ना है तो वहाँ से प्लेलिस्ट बनाई जा चुकी है, उसमें जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।